Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसा कि हम लोगों ने क्लास वन में क्या पढ़ा था, classical dance पढ़ा था, उसके बारे में हम लोगों ने इम्पोर्टेंट फैक्ट्स भी साथ में कवर किया था। और इस क्लास में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, फेमस क्लासिकल डांसर, और ये हमारा आज का क्लास नंबर टू है। तो हम लोगों ने तो पहले ही स्ट्रेटजी वीडियो में डिस्कस कर लिया था कि डेली जो है आप लोगों के लिए दो वीडियो बनेंगे, ओके। और क्योंकि हम लोगों का जो सफ़र है वो काफ़ी लंबा है, सीजीएल तक हम लोगों को इसी तरीके से जितने भी टॉपिक्स हैं, है ना, उन सब टॉपिक्स को अच्छे से कवर करना है। तो इस बार जो है मैं भी अपने तरफ से पूरा बेस्ट एफर्ट्स डालने की कोशिश कर रहा हूँ। आप लोगों को ट्रिक भी बता रहे हैं कि कैसे जो है आप लोग याद करें, और आज भी जो है इस क्लास में आपको ट्रिक से पूरा मतलब आपको याद करवा देंगे। जितने भी इम्पोर्टेंट डांसर हैं, क्लासिकल डांसर, वो आज आपको फील होगा कि आज आप क्लास में ही पूरा याद कर लिए हैं। तो आज पहली बार आप लोगों के लिए इस तरीके से ट्रिक बना रहे हैं, और कैसा लग रहा है आप लोगों को ट्रिक, थोड़ा सा आप लोग कमेंट करके बता भी सकते हैं। इससे क्या होगा कि मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा कि जो हम लोग ये ट्रिक जो बना रहे हैं वो आप लोगों को समझ में आ रहा है, तो और भी ट्रिक इस तरीके से बनता रहेगा, ठीक है। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं हम लोग। और जो भी ये क्वेश्चंस आप देख रहे हैं वो आपको हर एक एग्जाम में देखने को मिलता है, है ना। आजकल तो पूछे जाते हैं ऐसे ऐसे क्वेश्चन, इसलिए ये सारे इंपॉर्टेंट आंसर हैं और इसको याद कर लेना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहले तो आज हम लोगों ने क्लास वन में डिस्कस कर ही लिया था कि कौन-कौन से classical dance हैं, तो एक बार उसका फिर से रिवीजन कर लेते हैं। भारतनाट्यम, कथक, कुचिपुड़ी, ओडिसी, कथकली, सत्रिया, मणिपुरी एंड मोहिनीअट्टम। तो ये टोटल एट classical dance हैं भारत के, और उसको हम लोगों ने ट्रिक से भी याद किया था कि किस तरीके से हम लोग याद करेंगे जितने भी classical dance हैं वो किस स्टेट का है, वो हम लोगों ने आज सुबह वाले क्लास में क्लास नंबर वन में ट्रिक से याद किया था। तो फिर से एक बार रिवीजन कर लेते हैं हम लोग कि देखिए भारतनाट्यम को कैसे याद करेंगे कि भारत रत्न जो है तमिल वालों को मिला है, तो भारतनाट्यम जो है वो तमिलनाडु से रिलेटेड हो जाएगा, ठीक है। कथकली और मोहिनीअट्टम था, तो यहाँ देखिए कल मोहिनी केरल भाग गई, तो यहाँ से कली है, यहाँ से मोहिनी है, तो ये कहाँ का classical dance है, तो केरल का classical dance है। तो ये इसका एक ट्रिक था कि कल मोहिनी जो है वो कहाँ भाग गई, केरल भाग गई। सत्रिया को हम लोगों ने कैसे याद किया था कि सत्रिया में हम लोगों ने यहाँ पर रिया को ले लिया, और रिया को डांस सिखाना बहुत ही आसान है, तो रिया हो जाएगा किस राज्य से, असम राज्य से। तो सत्रिया असम राज्य का classical dance है। कथक को हम लोगों ने कैसे याद किया था कि कथक से हम लोगों ने थक को लिया था, तो थक जाओगे उत्तर प्रदेश की जनसंख्या गिनती करके, क्योंकि आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश की जनसंख्या सबसे ज्यादा है।
तो इसीलिए उत्तर प्रदेश की जनसंख्या गिनती करके क्या हो जाओगे, थक जाओगे। तो कथक कहाँ का classical dance है? तो उत्तर प्रदेश का classical dance है। और ओडिसी से हो जाएगा उड़ीसा, मणिपुरी से हो जाएगा मणिपुरी। तो ये सब हम लोगों ने क्लास वन में ऑलरेडी डिस्कस कर लिया था। अब देखिए जो आज का हमारा नेक्स्ट टॉपिक है classical dance, ओके, के जो फेमस डांसर है वो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है। और अब हम लोग एक एक करके सारे इंपॉर्टेंट डांसर्स को देखते हैं। तो सबसे पहले देखिए भारतनाट्यम, जो कि आप जानते हैं कि classical dance कहाँ का है, तमिलनाडु का classical dance है। और ये रहे वो सारे नाम जो कि इम्पोर्टेंट हैं, है ना, तो इसको आपको याद कर लेना है। तो ये सभी जो आप नाम देख रहे हैं ये सब भारतनाट्यम के फेमस डांसर हैं। और देखिए इस क्लास में जो भी डांसर्स आपको कराए जा रहे हैं वो सब समझिए कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। मतलब जब भी आप ये टॉपिक पढ़ेंगे तो ये नाम सब आपको याद रखना ज़रूरी है। तो पहले तो आपको ये जो इम्पोर्टेंट नाम है वो याद करना ज़रूरी है। वैसे हर एक classical dance में देखा जाए तो 20 से भी ज़्यादा डांसर्स है, खास करके भारतनाट्यम और कथक में, क्योंकि भारतनाट्यम और कथकली में, सॉरी कथक में जो है बहुत सारे डांसर्स हैं। लेकिन फिर भी आपको पहले ये 11 नाम याद करना ज़रूरी है। पहले आप 11 नाम ये सब याद कीजिए, जो भी इस क्लास में जितने भी नाम कराए जा रहे हैं उसको आपको याद करना है। बाद में फिर हम लोग जो है और भी इम्पोर्टेंट चीज़ जो है वो हम लोग जब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जब हम लोग डिस्कस करेंगे उसमें हम लोग कवर करेंगे, ओके। क्योंकि हम लोगों के पास टाइम भी ज़्यादा है, बहुत टाइम है हम लोगों को। अभी हम लोगों को ये जो सफ़र है ये एग्ज़ाम सीजीएल तक चलेगा, तो इसीलिए सारे टॉपिक्स को बहुत ही अच्छे तरीके से कवर करना है। तो जब कोई जल्दबाजी है नहीं, छोटा-छोटा करके ही जो है आपको याद कराना है और उसके बाद जो है सारे टॉपिक्स को भी कवर करना है। तो देखिए कौन-कौन है भारतनाट्यम के फेमस डांसर? राधा श्रीधर, यामिनी कृष्णमूर्ति, ई कृष्ण अय्यर, रुकमणी देवी अरुंडेल, अलारमेल वल्ली, नर्तकी नटराज, तंजोर बाला सरस्वती, उर्मिला सत्यनारायण, पद्मिनी रामचंद्रन, शोभना चंद्रकुमार और पद्मा सुब्रमण्यम। अब इसको देखिए, ये 11 नाम तो हो गए। अब इसको याद कैसे करेंगे? देखिए आप लोगों के लिए आज हम ट्रिक भी बनाए हैं, है ना, कि कैसे इस पूरे जो ये आप नेम देख रहे हैं उसको कैसे याद करेंगे। तो इसके लिए अब पता नहीं आपको पसंद आएगा कि नहीं आएगा, बट फिर भी आप देखिए। तो ये रहा ट्रिक। तो सबसे पहले तो देखिए ट्रिक जानने से पहले आप आज क्लास में आपने क्या पढ़ा था कि भारतनाट्यम जो डांस है ये किसके, इसको ये डांस किसके लिए किया जाता था? तो देवता लोगों के लिए किया जाता था। सबसे पहले तो आप यही जानते हैं कि भारतनाट्यम जो डांस है वो इसको जो है देवदासियों का डांस कहा जाता है। आज हम लोगों ने मॉर्निंग के क्लास में ही पढ़ा था।
देवदासियों का डांस कहा जाता है भारतनाट्यम को, जिसका मतलब ये हुआ कि देवताओं के मनोरंजन के लिए जो देवदासी लोग थीं उनके द्वारा ये डांस किया जाता था। तो वैसे भी जो है, जो नाम आप देखेंगे वो आपका काफ़ी रिलेटेड होगा आपका देवता लोगों से, ठीक है। जैसे कि राधा जी, कृष्णमूर्ति, अगर आप यहाँ पे नाम देखें तो देवता से रिलेटेड बहुत सारे नाम हैं। राधा जी, यामिनी कृष्णमूर्ति, सॉरी कृष्णा हो गया, कृष्ण यहाँ भी है, रुक्मणी देवी है, ओके, बाला सरस्वती है, सत्यनारायण है, रामचंद्रन है, राम जी हो गए यहाँ से, ठीक है, सुब्रमण्यम हो गए। तो एक तरह से बहुत सारे आप देख रहे हैं यहाँ पर देवता से रिलेटेड नाम है, लेकिन हम ऐसा याद नहीं करेंगे, ओके। उसके लिए एक अलग ट्रिक आपके लिए बनाए हैं। तो देखिए, कहानी की तरह आपको समझना है, पहले इसको आपको ध्यान देना है कि राधा जी श्री कृष्ण अय्यर की मूर्ति की बहुत दीवानी थी। तो ये आप तो सब लोग जानते हैं कि जो राधा जी जो हैं वो राधा और कृष्ण के लव स्टोरी को तो आप सब लोग जानते ही हैं। तो उसी से बेसिकली हम यहाँ पर रिलेट कर रहे हैं कि राधा जी जो हैं वो श्री कृष्ण अय्यर की मूर्ति की बहुत दीवानी थी। रुक्मणी देवी उर्मिला से मिलने रुक्मणी देवी उर्मिला से मिली, जो अच्छी नर्तकी थी, जो रामचंद्रन के दरबार की शोभा थी, जिससे सरस्वती पद्मा के साथ अलार्म लगा के वल्ली चली गई। तो ये वो ट्रिक है जिसको आपको रिलेट करना है इन सभी नाम से, ओके। तो यहाँ से देखिए, राधा जी जो हैं वो किसकी, किसके मूर्ति की बहुत दीवानी थी, तो श्री कृष्ण अय्यर की। तो राधा जी श्री कृष्ण अय्यर, तो यहाँ से राधा हो गया और यहाँ से श्री हो गया, तो राधा श्रीधर एक नाम हो गया। तो राधा जी जो है, राधा श्रीधर, वो कृष्ण अय्यर, यहाँ से कृष्ण अय्यर हो गए, कृष्ण अय्यर की मूर्ति, और यहाँ भी कृष्ण है, तो यहाँ से दोनों कृष्णा कृष्णा यहाँ देख रहे हैं, तो मूर्ति हो गया। तो राधा जी जो है वो श्री कृष्ण अय्यर की मूर्ति की दीवानी, बहुत दीवानी थी। तो ये तीन नाम यहाँ से कवर हो जाएंगे, ओके। मूर्ति है यहाँ पर तो आप समझ जाएंगे कि कौन मूर्ति की दीवानी थी, तो राधा थी। अगर क्वेश्चन आए राधा श्रीधर कौन से डांस से रिलेटेड है, तो भारतनाट्यम। कृष्ण मूर्ति है तो कृष्ण की मूर्ति भारतनाट्यम, और यहाँ हो गया आपका ई कृष्ण अय्यर, ओके। अब ये आप सब लोग जानते हैं कि रुक्मणी देवी जो है कृष्ण भगवान की वाइफ थी, है ना। तो यहाँ देखिए रुक्मणी देवी जो है वो उर्मिला, उर्मिला आप जानते हैं अच्छे से कि पहले जो है देवता लोगों के सामने जो डांस किया जाता था वो अप्सरा लोग करती थी और उनका नाम उर्मिला होता था, रंभा होता था, ये सब नाम आप जानते होंगे। तो वो लोग बहुत अच्छी डांसर भी थी, तो इसीलिए रुक्मणी देवी जो है वो उर्मिला से मिली, जो बहुत अच्छी नर्तकी थी। तो ऑब्वियस सी बात है, पहले से भी हम लोग जानते हैं कि उर्मिला जो है ये सब एक अप्सरा का नाम हुआ करता था भगवान लोगों के टाइम पे, और अभी भी नाम है। तो उर्मिला जो है उर्मिला से मिली, जो बहुत अच्छी क्या थी, नर्तकी थी। तो नर्तकी से यहाँ हो जाएगा नर्तकी नटराज। तो यहाँ देखिए रुक्मणी देवी हो गया आपका, रुक्मणी देवी अरुंडेल। रुक्मणी देवी किससे मिली? तो उर्मिला से मिली। तो उर्मिला सत्यनारायण यहाँ हो जाएगा। रुक्मणी देवी किससे मिली? उर्मिला से मिली। और उर्मिला क्या थी? बहुत अच्छी नर्तकी थी। तो नर्तकी यहाँ से हो जाएगा नटराज। ओके, तो ये बहुत अच्छी क्या थी? नर्तकी थी, जो रामचंद्रन के दरबार की शोभा थी। अब इतना अच्छा डांस करती थी वो कि वो रामचंद्रन के दरबार जो है वहां की वो शोभा थी। तो यहाँ से क्या हो जाएगा? पद्मिनी रामचंद्रन। ठीक है, तो रामचंद्रन हो गया। कौन शोभा थी? तो यही उर्मिला, क्योंकि वो बहुत अच्छी नर्तकी थी। तो यहाँ देखिए रामचंद्रन और शोभा से हो जाएगा यहाँ पर शोभना चंद्र कुमार हो जाएगा। ओके, जिससे जो है सरस्वती पद्मा के साथ अलार्म लगा के वल्ली चली गई। अब यहाँ जो रिमेनिंग है अलार्मेल वल्ली हो गया आपका, यहाँ से अलार्म लगा के वल्ली चली गई। ओके, यहाँ हो गया सरस्वती से क्या हो गया आपका तंजोर बाला सरस्वती। ओके, और यहाँ पद्मा सुब्रमण्यम हो गया, यहाँ से पद्मा के साथ अलार्म लगा के वल्ली चली गई। तो ये बेसिकली मुझे लगता है कि अगर आप दो तीन बार इसको अगर आप पढ़ लिए, कहानी के तौर पर अगर आप इसको याद कर लिए, तो डेफिनेटली ये ग्यारह जो नाम है ये आपका कवर हो जाएगा और ज़्यादा कुछ हार्ड नहीं है, सिंपल सी बात है और काफ़ी रिलेटेड भी है कि राधा जी जो है वो ऑब्वियस सी बात है कि कृष्ण भगवान के प्रेम में तो पहले से थी, ये आप जानते भी हैं। तो यहाँ देखिए कि राधा जी श्री कृष्ण अय्यर की मूर्ति की बहुत दीवानी थी, कोई दिक्कत नहीं है। रुक्मणी देवी जो है वो उर्मिला से मिली, जो बहुत अच्छी नर्तकी थी, उर्मिला नर्तकी पहले से भी थी, यहाँ भी देखिए रिलेट हो गया है। और जो वो रामचंद्रन के दरबार की शोभा थी, यहाँ रामचंद्रन है और अगर आप पहले की बात करें तो वो देवराज इंद्र की शोभा थी, ठीक है। तो रामचंद्रन के दरबार की शोभा थी, जिससे क्या हुआ, सरस्वती पद्मा के साथ अलार्म लगा के वल्ली चली गई। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हमारा कौन सा है। अगर आई होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा भारतनाट्यम डांसर का। नेक्स्ट है हमारा कथक। ओके, अब देखिए कथक से रिलेटेड कौन-कौन से डांसर हैं, अब ये हम देखेंगे। कथक से रिलेटेड हमारे कौन-कौन से डांसर हैं, तो यहाँ देखिए ये सारे नाम हैं। सितारा देवी, इसको भी हम लोग ट्रिक से याद करेंगे, सितारा देवी। अब यहाँ पर टोटल चौदह नाम है, फोर्टीन्थ नेम है, और ये पूरा नाम इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा भी बहुत सारे नेम हैं, लेकिन पहले आपको कम से कम ये चौदह नाम याद करना बहुत ज़रूरी है। तो पहला हो गया सितारा देवी, बिरजू महाराज, शोभना नारायण, शंभू महाराज, सुनियना हजारीलाल, रोशन कुमारी, राजश्री शिर्के, मंजारी चतुर्वेदी, शाश्वती सेन, गोपी कृष्णा, रोहिणी भाटे, कुमारी कमला, अदिति मंगलदास और ईश्वरी प्रसाद। तो ये सारे नाम हो गए कथक डांसर के। ओके, इसको देखिए दो तरीके से आप याद कर सकते हैं, ठीक है।
दो तरीके से आप कैसे याद करेंगे। पहला देखिए, पहला तो जो महाराज वाला आपको टाइटल दिखेगा, है ना, महाराज का टाइटल, वो आपका रिलेटेड होगा कथक से। तो जैसे कि बिरजू महाराज कथक डांसर हैं, शंभू महाराज कथक डांसर है, लच्छू महाराज कथक डांसर है। तो जब भी ये तीन नाम तो आपको अभी का अभी ही याद हो गया। तो आपको बस देखना है महाराज, महाराज ये रिलेटेड होगा आपका कथक से। और वैसे भी बिरजू महाराज को कौन नहीं जानता है, सब लोग जानता है कि बिरजू महाराज जो है वो बहुत ही सीनियर कथक डांसर थे। ओके, तो यहाँ से हो गया बिरजू महाराज, शंभू महाराज, लच्छू महाराज। अब जो रिमेनिंग नाम है उसको हम लोग थोड़ा ट्रिक से याद करते हैं और इसके लिए भी एक जबरदस्त ट्रिक है। अब देखिए, मॉर्निंग के क्लास में हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि कथक जो है कहाँ का classical dance है, उत्तर प्रदेश का classical dance है। और इसके लिए हमारा ट्रिक क्या था कि कथक से हम लोगों ने क्या किया, थक लिया, थक जाओगे उत्तर प्रदेश की जनसंख्या गिनती करके। ये बात हम लोगों ने ट्रिक में पढ़ा था कि थक जाओगे उत्तर प्रदेश की गिनती करके। अब ये बात जब हुआ कि थक जाओगे उत्तर प्रदेश की गिनती करके, ये बात जो है बिरजू महाराज ईगो पे ले लिए। अभी आप देखिए, कुछ भी आपको याद नहीं करना है, अभी आपको कहानी की तरह इस पूरे स्टेटमेंट को सुनना है अच्छे से। कि जब हमने ये कहा है ना कि थक जाओगे उत्तर प्रदेश की जनसंख्या गिनती करके, तो ये जो बात है ये बिरजू महाराज ईगो पे ले लिए और बोले हमारे पास ऐसे हजारों लाल हैं जो ये काम कर सकते हैं। मतलब वही गिनती करने का, ऐसे कैसे तुम बोल दिए। बिरजू महाराज जो है इस बात को ईगो पे ले लिए। हम तो ऐसे मजाक में ट्रिक बनाए थे कि थक जाओगे उत्तर प्रदेश की जनसंख्या गिनती करके, लेकिन बिरजू महाराज को ये बात पसंद नहीं आया। वो क्या किए, ईगो पे ले लिए और बोले हमारे पास ऐसे हजारों लाल हैं जो ये काम कर सकते हैं। ओके, और इतना बोलकर वे जित वो वो जो हैं अपने सभी सितारा को बुलाएं, जैसे कि रोशन कुमारी, कुमारी कमला, है ना। तो ये तो बोले वो बिरजू महाराज कि हमारे पास ऐसे हजारों लाल है जो ये काम कर सकते हैं, और इसीलिए जो है उनके जो सितारा लोग था, मतलब काफी उनके जो करीबी थे, सितारा थे, उनको उन्होंने बुलाया। तो दो सितारा सामने आया, रोशन कुमारी और कुमारी मंगला, और बोले पहले गोपी कृष्णा सोमना नारायण जैसे ईश्वर पे प्रसाद चढ़ाओ और अपने अदिति मंगल के लिए कामना करो और शाश्वती सेन से पेन लेकर पॉपुलेशन काउंट करना स्टार्ट करो। समझ गए, इस बात को बिरजू महाराज काफी सीरियसली ले लिए। तो यहाँ देखिए कौन-कौन सा नाम हमारे सामने आया।
कि बिरजू महाराज, यही बिरजू महाराज है जो ईगो पे ले लिए, इसलिए वो क्या किए अपने सारे, और इसलिए वो बोले कि ये काम करने के लिए, ये काउंट करने के लिए कि उत्तर प्रदेश की गिनती करने में जो थक जाओगे, इसके लिए मेरे पास हजारों लाल हैं। तो यहाँ से सुनियाना हजारी लाल हो गया, ठीक है। हजारी लाल से हजारों लाल मैंने यहाँ पर ट्रिक बनाया था आपके लिए, तो हजारों लाल हो गए। इसलिए उन्होंने क्या किया, जितने भी उनके सितारा थे उनको बुलाया, तो सितारा देवी हो गया, ठीक है। और किस कौन कौन आया सामने, तो रोशन कुमारी आई और कुमारी कमला आई, ये दोनों सितारा उनके आए। और बिरजू महाराज बोले उनको कि पहले जो है ये काम स्टार्ट करने से पहले गोपी कृष्णा और शोभना नारायण, इन पे जो है ये लोग ईश्वर हैं, इन है ना, ये इनके जैसे ईश्वर पे प्रसाद चढ़ाओ, तो ईश्वर प्रसाद यहाँ से हो जाएगा, ओके। और उसके बाद प्रसाद चढ़ाओ और अपने अदिति मंगल के कामना के लिए शाश्वती आ, कामना, कामना के लिए कामना करो और शाश्वती सेन से जो है पेन लेकर <laughs> शाश्वती सेन से क्या करना है, पेन लेना है और ये पॉपुलेशन काउंट करना स्टार्ट करो। तो ये वो सिंपल ट्रिक था जो आपको याद करना है। तो मुझे लगता है कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर क्या ट्रिक बना है, ओके। तो एक तरह से पैसेज टाइप का हम ट्रिक बनाने का कोशिश किए हैं ताकि आपको याद हो जाए। काफी सिंपल है। रोशन कुमारी, कुमारी मंगला और बोले पहले गोपी कृष्णा, शोभना नारायण जैसे ईश्वर पे प्रसाद चढ़ाओ और अपने अदिति मंगल के लिए कामना करो और शाश्वती सेन से पेन लेकर पॉपुलेशन काउंट करना स्टार्ट करो, ओके। आई होप कि ये ट्रिक आपको याद हो गया होगा और ये सारे नाम भी आपको क्लास में याद हो गए होंगे। नेक्स्ट देखिए कथकली। कथकली कहाँ का classical dance है? केरल का classical dance है और इसमें बहुत ज्यादा डांसर नहीं है। बेसिकली एग्जाम में भी जो है सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो भारतनाट्यम से और कथक डांस से पूछा जाता है, ठीक है, क्योंकि इसी में बहुत सारे डांसर्स हैं। उसके अलावा कथकली जो और भी रिमेनिंग classical dance है उससे भी पूछे जाते हैं और रिपीट वाले पूछे जाते हैं। तो ये पांच नाम आपको याद रखना है, ठीक है। कौन कौन सा है? पीवी बालकृष्णन, मिलेना शाल्विनी, कुंचू कुरूप, गोपीनाथ, कलामंडलम गोपी, ओके, ये पांच नाम है। अब इसको हम कैसे याद करेंगे, है ना, तो इसके लिए भी ट्रिक है आपके लिए। अब ट्रिक देखिए क्या है कि पीवी बालकृष्णन गोपीनाथ के साथ लड़की से मिलने गया जो बहुत कुरूप थी, जिसको देखकर उसके मुंह पे, मुंह पर काला मंडलम छा गया। ये वो ट्रिक है। तो यहां से देखिए पीवी बालकृष्णन, पीवी बालकृष्णन किसके साथ लड़की से मिलने गया था? तो गोपीनाथ के से गया था, तो पीवी बालकृष्णन हो जाएगा। पीवी बालकृष्णन जो है गोपीनाथ के साथ लड़की से मिलने, अब मिलने से क्या होगा, मिलेना हो जाएगा यहाँ पर, ओके।
तो यहाँ मिलेना शालविनी हो गया, तो मिलने गया जो बहुत क्या थी, कुरूप थी। उन्होंने सोचा कि हो सकता है लड़की से मिलने जा रहे हैं तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत होगी, लेकिन वो तो कुरूप निकल गई। और एक्चुअली अगली जो होता है इसका इंग्लिश मीनिंग, तो अगली को हिंदी में हम क्या कहते हैं, कुरूप कहते हैं, मतलब खराब थी। तो अब लड़की खराब निकल गई, ऑब्वियस सी बात है। अब उनके मुंह पे जो है काला मंडलम छा गया, पूरा काला बादल होता है ना, उसी तरीके से काला मंडलम छा गया है यहाँ पर, आप ऐसे समझिए। तो इसका सिंपल सा ट्रिक है, ये पांचों नाम आपको याद हो गया होगा कि पीवी बालाकृष्णन गोपीनाथ के साथ लड़की से मिलने गया जो बहुत कुरूप थी, जिसको देखकर उसके मुंह पर काला मंडलम छा गया। क्यों नहीं छाएगा? <laughs> अगर आप ही किसी से मिलने गए और मालूम चला कि आपके उम्मीद के मुताबिक वो नहीं है, तो काला बादल तो छाएगा ही, वही काला मंडलम हो गया। और एक चीज और आपको नोट करना है कि ये जो काला मंडलम टाइटल है ये रिलेटेड होता है केरल से। ओके, जैसे कि महाराज जो था ना वो कथक से रिलेटेड था, उसी तरीके से ये काला मंडलम टाइटल है ये रिलेटेड होगा केरल से। यानी कि केरल के आप जानते हैं कि दो classical dance होता है, एक तो होता है आपका कथकली और दूसरा होता है मोहिनी अट्टम। तो ये आपके लिए ट्रिक ये रहेगा कि जैसे यहाँ काला मंडलम गोपी आप देख रहे हैं, तो ये जैसे कि कथकली से है तो ये आपको केरल से ही रिलेटेड मिलेगा। ओके, जैसे कि क्वेश्चन कुछ भी पूछ सकता है, काला मंडलम गोपी है, मान के चलिए काला मंडलम संतोष दे दिया, अब ऑप्शन में आपको दे दिया कि ये किस डांस से रिलेटेड है। एक आपको दे देगा कथक, दूसरा दे देगा bharatnatyam, तीसरा दे देगा मोहिनीअट्टम, चौथा दे देगा कुचिपुड़ी। तो आपको तो पता है कि काला मंडलम टाइटल है वो केरल से रिलेटेड है, यानी मोहिनीअट्टम होगा नहीं तो कथकली होगा। तो आप यहाँ पर मोहिनीअट्टम टिक कर सकते हैं या कथकली हो उस पर टिक कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ समझ में आ गया आपको क्या ट्रिक था। नेक्स्ट देखिए कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी ये कहाँ का classical dance है? तो आंध्र प्रदेश का classical dance है। और कुचिपुड़ी से रिलेटेड छह इंपॉर्टेंट डांसर हैं, इसका नाम याद करना जरूरी है। ओके, पहला हो गया आपका अपर्णा सतीशन, राधा रेड्डी, राजा रेड्डी, पद्मजा रेड्डी, भामा कलापम, वेमपति चिन्ना सत्यम, वेदांतम सत्यनारायण शर्मा और, और कुचिपुड़ी के आ, किसने उसकी इस डांस की उत्पत्ति की थी? तो सितेंद्र योगी ने किया था। तो एक सितेंद्र योगी भी हो गया। तो ये आपके सात नाम हो गए। अब देखिए इसको ट्रिक कैसे, इसका, इसका ट्रिक क्या है कुचिपुड़ी डांसर का, इस पे थोड़ा हम लोग ध्यान देते हैं। ओके, सबसे पहला तो ट्रिक ये है कि अगर आपको रेड्डी टाइटल दिखे तो मतलब है कि वो कुचिपुड़ी से रिलेटेड है। जैसे कि राधा रेड्डी, राजा रेड्डी, पद्मजा रेड्डी, ये जो रेड्डी वाले टाइटल हैं ये आपका रिलेटेड हो जाएगा कुचिपुड़ी डांस से। ओके, उसके अलावा देखिए ये इंपॉर्टेंट नेम है जैसे कि अपर्णा सतीशन, भामा कलापम, वेमपति चिन्ना सत्यम, वेदांतम सत्यनारायण शर्मा, सिद्धेंद्र योगी। तो ये सब आपके हो गए।
और अदर इंपॉर्टेंट नाम, अब इसको हम कैसे याद करेंगे वो देखिए कि भामा ने कच्ची पूरी वेदांतम सत्यनारायण को सिद्धेंद्र योगी से पूछकर अर्पण की, जो वेमपति चिन्ना को पसंद नहीं आया। ओके, तो ये वो ट्रिक है। अब इसको देखिए हम रिलेट करते हैं अच्छे से। भामा से हो गया आपका भामा कलापम। तो भामा ने जो क्या किया, भामा ने, भामा को एक्चुअली अर्पण चढ़ाना था भगवान पे, तो भामा ने क्या किया कि पूरी जो है वो कच्चा रह गया उनका, तो कच्ची पूरी रह गई, समझ गए। तो कच्ची पूरी से आप रिलेट कर सकते हैं कि ये सब कुचिपुड़ी डांसर हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर कच्ची पूरी डाला है ताकि आप रिलेट कर सकें। तो भामा ने जो है कच्ची पूरी जो है, होता है ना कभी-कभी आप पूरी देखते हैं कच्चा रह जाता है, तो उसी तरीके से कच्ची पूरी जो है वो वेदांतम सत्यनारायण को सिद्धेंद्र योगी से पूछकर अर्पण की। तो सिद्धेंद्र योगी ने ही एक्चुअली बोला था भामा को कि देखो वेमपति सत्यनारायण जो है इन पे पूरी चढ़ाना है, तो इसी के लिए जो है उसने कच्ची पूरी वेदांतम सत्यनारायण को सिद्धेंद्र योगी से पूछकर अर्पण की थी। अर्पण से क्या हो गया, अपर्णा सतीशन। वे, वेदांतम सत्यनारायण तो यहाँ पर हो ही गया नाम आपका, ठीक है। उसके बाद देखिए अर्पण की, जो वेमपति चिन्ना को पसंद नहीं आया, और ये चीज जब पता चला वेमपति चिन्ना सत्यम को, तो उसको ये बात पसंद नहीं आया कि भाई वो कच्ची पूरी ही चढ़ा दिया, कम से कम थोड़ा टाइम लगाता, अच्छे से छानता उस पूरी को, क्या मतलब है कच्ची पूरी चढ़ा देने का। तो ये हो गया आपको। और वैसे भी देखिए आप अच्छे से जानते हैं, हम लोग सुबह में पढ़े थे कि कुचिपुड़ी डांस की उत्पत्ति जो है वो कब हुई थी, 17वीं शताब्दी में सितेंद्र योगी द्वारा जो नृत्य नाटक था जिसका नाम था भामा कलापम की रचना के साथ हुई थी। तो ये भामा कलापम आप यहाँ से भी रिलेट कर सकते हैं। तो सितेंद्र योगी ने ही जो है 17वीं शताब्दी में एक नृत्य नाटक था जिसका नाम था भामा, भामा कलापम, उसकी रचना के साथ ये डांस की उत्पत्ति हुई थी। और ये जो है आ, जो भगवान कृष्ण थी उन आ, कृष्ण थे उनकी आकर्षक लेकिन ईर्ष्यालु पत्नी सत्यभामा की कहानी थी। ओके, ये जो एक्चुअली जो नृत्य था उस उससे रिलेटेड ये कहानी है। तो हालांकि उस पे जाना नहीं हम लोगों को। यहाँ देखिए ट्रिक क्या है वो आपको समझ में आ गया, I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि क्या ट्रिक यहाँ बना है कि भामा ने क्या किया, कच्ची पूरी वेदांतम सत्यनारायण को सिद्धेंद्र योगी से पूछकर अर्पण की, जो वेमपति चिन्ना को पसंद नहीं आया। तो ये सब समझ में आ गया आपको कि क्या है ट्रिक। ओके, आगे चलें। नेक्स्ट देखिए मणिपुरी। अब मणिपुरी तो मणिपुर का classical dance है, अब इसका क्या ट्रिक हो सकता है? तो सबसे पहले तो आप देखिए कौन-कौन से डांसर हैं। पहला हो गया दर्शन जावेरी, गंभीनी देवी, गुरु बिपिन सिंह, चारू सीजा माथुर, बिम्बावती देवी, अखन लक्ष्मण लक्ष्मी देवी। तो ये भी ये सारे 6 इंपॉर्टेंट नेम है मणिपुरी डांस से रिलेटेड, और ये सब एग्जाम में काफी रिपीट होता है। ओके, अब देखिए इसका ट्रिक क्या बना है, इसका भी ट्रिक बहुत जबरदस्त है, आपको पसंद आएगा मुझे मालूम है। तो देखिए, गुरु बिपिन सिंह मथुरा से बिंबावती देवी के साथ गंभीर होकर लक्ष्मी देवी के दर्शन करने मणिपुर गए। अब कौन-कौन सा नाम यहाँ पर आया वो देखिए, गुरु बिपिन सिंह। अब यहाँ पहला ही नाम है गुरु बिपिन सिंह का, और वैसे भी मणिपुरी डांस के सबसे फेमस डांसर, एक तरह से कहें कि मणिपुरी डांस को आज वर्ल्ड लेवल पे अगर हम बात करें फेमस करने की, तो गुरु बिपिन सिंह बहुत ही इंपॉर्टेंट नेम है। तो ये तो आप ऐसे भी आपको याद होगा कि गुरु बिपिन सिंह मणिपुरी डांसर हैं। तो गुरु बिपिन सिंह जो है वो मथुरा से बिंबावती देवी के साथ, अब मथुरा से क्या हो गया यहाँ पर देखिए, चारू सीजा माथुर नाम है, एक्चुअली माथुर नाम है, तो माथुर और मथुरा अगर हम कर दे तो ज्यादा कुछ चेंज होगा नहीं, तो वही यहाँ पे हो गया आपका चारू सीजा माथुरा, आ, माथुर से मथुरा। तो गुरु बिपिन सिंह जो है वो मथुरा से जो है बिंबावती देवी, अब ये भी नाम काफी क्लियर है बिंबावती देवी। तो इनके साथ जो है गंभीर होकर, काफी सीरियस थे ये गुरु बिपिन सिंह, इसीलिए तो वो मथुरा से बिंबा बिंबावती देवी के साथ गए और काफी गंभीर, तो यहाँ गंभीर से गंभीनी देवी हो जाएगा। तो गंभीनी और गंभीर जो है काफी रिलेटेड है, तो बस आप इसको रिलेट कर सकते हैं, गंभीनी देवी हो जाएगा। लक्ष्मी देवी के दर्शन के लिए मणिपुर गए थे एक्चुअली। मथुरा से गुरु बिपिन सिंह जो है बिंबावती देवी के साथ गंभीर होकर लक्ष्मी देवी के दर्शन के लिए मणिपुर गए थे, और दर्शन से यहाँ पर दर्शन आ, जावेरी हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन भी बहुत बार पूछ चुका है कि जावेरी सिस्टर किस डांस से रिलेटेड है, तो मणिपुरी हो जाएगा। जागोई चोलम, ये दो इंपॉर्टेंट डिवीजन होते हैं मणिपुरी डांस के, ये भी क्वेश्चन आता है एग्जाम में। तो ये इसका ट्रिक बना है और मुझे लगता है काफी सिंपल और अच्छा एक ट्रिक है, और ये आपको क्लास में याद हो गया होगा। गुरु बिपिन सिंह हो गया, गुरु बिपिन सिंह, बिंबावती देवी, लक्ष्मी देवी, चारू सीजा माथुर, गंभीनी देवी और दर्शन जावेरी। ओके, अब मोहिनीअट्टम देखिए, मोहिनीअट्टम ये केरल का classical dance है, तो इसके लिए कुछ ज्यादा खास ट्रिक है नहीं। पहला ट्रिक तो ये है कि आपको ध्यान रखना है ये जो कला मंडलम है, ये टाइटल कला मंडलम टाइटल आपको ध्यान रखना है कि ये टाइटल आपको दिखे तो मोहिनीअट्टम या कथकली से रिलेटेड हो जाएगा। तो ये नाम तो आप याद कर लीजिए, कला मंडलम कल्याणी कुटी अम्मा। और दूसरा कनक रेले आपको याद रखना है। ओके, कनक रेले। तो ये दो नाम आपको मोहिनीअट्टम से रिलेट याद रखना है। अब हम बात करते हैं ओडिसी डांस का। अब ओडिसी जो है ये कहाँ का classical dance है? ओडिशा का classical dance है, ये तो आप जानते ही हैं। अब इसके कौन-कौन से डांसर हैं? तो गुरु पंकज चरण दास हो गए, सोनल मानसिंह, केलू चरण महापात्रा, एलियाना सिटारिस्टी, माधवी मुदगल, मिनाटी मिश्रा। तो यहाँ भी सिक्स इंपॉर्टेंट नेम है।
अब इसको हम लोग ट्रिक से याद करते हैं। इसका क्या ट्रिक बना है, मजा आएगा आपको देखकर। देखिए तो यहाँ देखिए, मान सिंह केलूचरण के साथ गुरु पंकज से मिलने इलियाना गए, जहां माधवी मिन्नती कर रही थी। बस एक ही स्टेटमेंट में पूरा नाम आपके सामने आ गया कि मान सिंह, तो यहाँ हो गया सोनल मान सिंह। तो मान सिंह जो है केलूचरण के साथ, ठीक है, केलूचरण महापात्रा हो गया आपका दो नाम के साथ गुरु पंकज से मिलने, ये जो गुरु पंकज चरण दास हैं इनसे मिलने इलियाना गए। कहाँ गए? इलियाना गए, जहां पर माधवी जो है पहले से ही मिन्नती कर रही थी। ओके, गुरु पंकज जी के सामने। ऐसे आपको समझना है। कहानी ये है कि मान सिंह जो है इनको पता चला गुरु पंकज सिंह के बारे में कि ये बहुत ही अच्छा ओडिसी डांसर है। इसके लिए जब मान सिंह को पता चला तो वो केलूचरण को बोले कि सुनो केलूचरण, ऐसा है कि ओडिसी डांस सीखना है तुमको। तो केलूचरण बोले कि हाँ क्यों नहीं। तो बोले कि ठीक है, इसके लिए चलना होगा हम लोगों को इलियाना। तो इसीलिए सोनल मानसिंह और केलूचरण जो है टिकट बुक किए अपना, और ये चले गए गुरु पंकज जी से मिलने इलियाना। अब वहाँ गए तो उनको पहले से मालूम चला कि जो ये माधवी है वो भी मिन्नती कर रही है कि मुझे भी डांस सिखाइए, मुझे भी डांस सिखाइए। तो ये सब देखें तो वो लोग भी लाइन में लग गए। ठीक है, पहले माधवी को मिन्नती कर ले, कर लेने दो, उसके बाद हम लोग भी मिन्नती कर लेंगे। तो इस तरीके से हमारा ये पूरा नाम हो गया कि मान सिंह केलूचरण के साथ गुरु पंकज से मिलने इलियाना गए, जहां माधवी मिन्नती कर रही थी। ओके, काफी सिंपल ट्रिक है। तो यहाँ पर हो गया हम लोगों का ओडिसी डांस से रिलेटेड डांसर्स के नेम। नेक्स्ट है सत्रिया। अब सत्रिया कहाँ का classical dance है? तो आप जानते हैं असम का। तो ये जो रिया थी, रिया, रिया को क्या सिखाना बहुत आसान है, डांस सिखाना बहुत आसान है। तो सत्रिया असम का classical dance है। अब इसके कौन-कौन से डांसर हैं वो देखिए। इसके लिए कोई स्पेशल ट्रिक नहीं है, ट्रिक बस इतना ही है कि बोर बयान और शंकर देव का ताल्लुक जो है वो सत्रिया डांस से है। तो अगर आपको जिस तरीके से कला मंडलम जो है टाइटल आपको कथकली और मोहिनीअट्टम से रिलेटेड है, उसी तरीके से बोर बयान जो टाइटल है ये भी आपको रिलेटेड होता है असम से। ओके, तो यहाँ पर इसीलिए यहाँ पर बोर बयान हो गया आपका सत्रिया डांस से। देखिए बोर बयान और यहाँ भी बोर बयान है, तो ये दोनों जो बोर बयान है ये किस डांस से रिलेटेड है? सत्रिया डांस से रिलेटेड है। और शंकर देव आपके यहाँ हो गए, तो बोर बयान और शंकर देव। और आप ये भी जानते हैं कि सत्रिया डांस जो है इस सत्रिया डांस को फिफ्टीन सेंचुरी में असम के महान वैष्णव संत और सुधारक महापुरुष शंकर देव द्वारा वैष्णव आस्था के प्रचार के लिए पेश किया गया था। तो इसीलिए जनक भी कहा जाता है किसको? महापुरुष शंकर देव को। तो ये जो शंकर देव टाइटल है ये भी आपको ध्यान में रखना है कि महापुरुष शंकर देव जो हैं यही वो फाउंडर थे इस डांस के। तो शंकर देव और बोर बयान ये दो टाइटल आपको दिखे तो समझ लेना है कि इसका ताल्लुक किससे होगा, सत्रिया डांस से होगा। तो इससे आपको ये भी याद हो गया। तो ताल्लुक से यहाँ देखिए, यहाँ जो आपका ताल्लुकदार है ये आपका रिलेटेड होगा सत्रिया से। ओके, ताल्लुकदार। तो रामकृष्ण तालुकदार ये कौन से डांसर हैं? सत्रिया हो जाएगा। तो जैसे ही आपको ताल्लुक दिखे तो किसका ताल्लुक है सत्रिया से? तो बोर बयान का और शंकर देव का। और ये दोनों टाइटल किससे रिलेटेड है? सत्रिया से रिलेटेड है। तो मुझे लगता है कि ये भी आपको समझ में आ गया होगा ये चार इंपॉर्टेंट नेम का क्या ट्रिक है। ओके, अगर यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है तो अब हम लोग कुछ क्वेश्चन आंसर करते हैं आपके साथ, देखते हैं कितना आपको ये सब ट्रिक दिमाग में बैठा है। उसके बाद आप एक दो बार इसको रिवाइज कर लेंगे, आपका काम आसान हो जाएगा। और एक बार ये जितने भी नेम आपको कराए गए हैं इसको आप अगर अच्छे से कर लेते हैं उसके बाद आप ऐड ऑन करते रहिए। इसलिए हम बोले हैं आपको कि आप जो है SSC Crackers का एक नोटबुक बना लीजिए, ताकि जो है जैसे यहाँ पर मान के चलिए कि सत्रिया से रिलेटेड हम चार डांस डांसर का नाम आपको करवाए हैं, उसका ट्रिक आपको बताए हैं। मान के चलिए कि फिर हम कभी आपसे लाइव क्लास में क्वेश्चन पूछ रहे हैं या कभी भी क्लास हो रहा है उसमें और भी कोई ऐसे डांसर हो जो सत्रिया से रिलेटेड हैं, तो उसको आप ऐड ऑन करते जाइएगा। ओके, तो फिलहाल तो आप चार ही याद कीजिए, जितने भी कराए गए हैं उसको याद कीजिए, टाइम टू टाइम आपको ऐड ऑन करवाते रहेंगे। ठीक है, तो चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि Yamini Krishnamurthy is known for which classical dance form. तो यामिनी कृष्णमूर्ति किस शास्त्रीय नृत्य शैली के लिए जाने जाती हैं? तो इसका ट्रिक क्या था? इसका ट्रिक मैंने आपको बताया था कि राधा जी जो है श्री कृष्ण अय्यर की मूर्ति की बहुत बड़ी दीवानी थी। तो यहाँ देखिए कृष्ण मूर्ति और ये भारतनाट्यम से रिलेटेड है, तो भारतनाट्यम और कुचिपुड़ी हो जाएगा। तो यामिनी कृष्णमूर्ति जो है वो भारतनाट्यम और कुचिपुड़ी डांसर, ये दोनों डांस करती हैं ये। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित भारतीय नर्तकियों में से कौन भारतीय इतिहास में राज्यसभा के सदस्य के रूप में मनोनीत होने वाली पहली महिला थी? इसका आंसर क्या हो जाएगा? कौन वो फर्स्ट इंडियन डांसर थी, first women Indian dancer in Indian history to be nominated as a member of the Rajya Sabha? तो इनका नाम है रुकमणी देवी अरुंडेल। तो रुकमणी देवी ये कौन सा डांस करती हैं? तो इसका भी ट्रिक क्या था कि रुकमणी देवी जो है किससे मिलने, किससे मिली थी? तो उर्मिला से मिली थी। ओके, जो कि उर्मिला, उर्मिला जो है वो बहुत अच्छी नर्तकी थी। किसके दरबार में? रामचंद्रन के दरबार में। तो रामचंद्रन, उर्मिला, नर्तकी नटराज, रुक्मणी देवी अरुंडेल, ये सब भारतनाट्यम डांसर हैं। नेक्स्ट है माधवी मुदगल। अब देखिए Madhavi Mudgal is associated with which classical dance of India. अब इसका क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? अभी हम लोगों ने इसका ट्रिक देखा था माधवी मुदगल, तो देखिए ओडिसी डांसर हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। ठीक है कि मानसिंह जो है केलुचरण मोहपात्रा के साथ जो है किससे मिलने के लिए जो है, समझ याद आ रहा है कुछ आपको? यस, वही ट्रिक है यहाँ पर, जो कि माधवी जो है पहले से ही मिन्नती कर रही थी वहां पर, तो ओडिसी डांसर हो जाएगा। नेक्स्ट है गुरु बिपिन सिंह। गुरु बिपिन सिंह जो है ये कौन सा डांस करते हैं गुरु बिपिन सिंह? इसका भी ट्रिक बताया गया है आपको गुरु बिपिन सिंह का, मणिपुरी हो जाएगा यहाँ पर correct answer, Guru Bipin Singh Manipuri dancer. Next है कि who among the following is the first Odissi dancer from Odisha to have received the Padma Vibhushan in the year 2000। तो क्या होगा यहाँ पर राइट आंसर? वो कौन फर्स्ट ओडिसी डांसर है? तो वो ऑन एंड ओनली केलुचरण महापात्रा ही होंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कमला नारायण। अब देखिए यहाँ पर Kamala Narayan is known for which classical dance form. Kamala Narayan जो है वो किस शास्त्रीय नृत्य शैली के लिए जानी जाती हैं? तो भारतनाट्यम। अब ये नाम देखिए हम आपको नहीं कराए थे ट्रिक में, तो अब आपको क्या करना है, इसको ऐड कर लेना है। ओके, इसीलिए पहले जो कराया गया है ग्यारह नाम उसको याद कर लेंगे, तो इसके अलावा जो भी आपको ऐड होता रहेगा वो आपको और इजी रहेगा याद करने में। तो एक और नाम आपको याद करना है कमला नारायण, जो कि भारतनाट्यम से रिलेटेड है। सोनल मानसिंह। अब देखिए मान सिंह यहाँ पर आ चुका है, मान सिंह, सोनल मानसिंह ये कौन से डांसर हैं? इनको देखिए संगीत नाटक अकादमी अवार्ड भी मिला है 1987 में, और ये भी जो है ओडिसी डांसर है। तो मानसिंह जो है केलुचरण के साथ गुरु पंकज से मिलने के लिए जो है एलियाना गई थी, है ना, जहां पर माधवी पहले से ही मिन्नती कर रही थी। एक ही बार में याद हो गया पूरा नाम। नेक्स्ट है Tanjore Bala Saraswati. Tanjore Bala Saraswati was known for which classical dance form? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ये आप जानते हैं कि भारतनाट्यम डांसर है ये। नेक्स्ट है कि who received the Abhinandan Saroja national award 2021 by the National Institute of Indian Classical Dance. इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा अपर्णा सतीशन। ओके, अपर्णा सतीशन।
नेक्स्ट है कला मंडलम कल्याणी कुटी अम्मा। अब यहाँ देखिए कला मंडलम, आपको क्या ट्रिक बताया गया था कि अगर आपको कला मंडलम टाइटल दिखे तो ये रिलेटेड होगा आपका केरल से, है ना, है ना, केरल से रिलेटेड है ये। अब केरल किससे रिलेटेड दो classical dance है, कथकली और मोहिनीअट्टम। अब ऑप्शन में देखिए आप, मणिपुरी दिया है ये नहीं हो सकता, कुचिपुड़ी दिया है ये नहीं हो सकता, ओडिसी दिया है ये नहीं हो सकता, तो होगा क्या, मोहिनीअट्टम होगा। ठीक है, तो ये आप ऐसे याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है पद्म विभूषण विनर पंडित बिरजू महाराज। अब ये जो है फेमस डांसर है, किस डांस के, कौन सा classical dance करते हैं बिरजू महाराज? बिरजू महाराज जो है किस बात पर, किस बात को वो ईगो पे ले लिए थे, कुछ याद आ रहा है आपको? क्योंकि मैंने कह दिया था कि थक जाओगे उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन काउंट करके, अब इसी बात को उन्होंने ईगो पे ले लिया था, तो यानी कि कथक हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। ओके, नेक्स्ट है Kelucharan Mohapatra is associated with dash dance form of India. तो केलुचरण महापात्रा भारत के डैश नृत्य रूप से जुड़े हैं, किससे जुड़े हैं? तो ओडिसी डांस से जुड़े हैं Kelucharan. Which Bharatanatyam dancer became the second youngest dancer to be honoured with the Padma Shri award in 1991? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? कौन सी भारतनाट्यम नर्तकी 1991 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित होने वाली दूसरी सबसे कम उम्र की नर्तकी बनी? तो इनका नाम है अलारमेल वल्ली। ओके, चलिए, तो ये हमारा जो वीडियो है यहीं पर होता है समाप्त। तो कैसा लगा आपको ये क्लास, मज़ा आया या नहीं आया, ट्रिक आपको पसंद आए या नहीं आए, ये आप कमेंट करके ज़रूर बताएंगे, क्योंकि कमेंट ही आपका जो है वो मोटिवेट करेगा और भी ट्रिक बनाने के लिए। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में। और देखिए घबराने की ज़रूरत नहीं है, सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हैं वो आपको एग्ज़ाम से पहले कंप्लीट आराम से हो जाएगा और हम लोग बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं इस बार। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जो है ऑल द बेस्ट.